नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो भाई आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो रियल एंटरटेनमेंट टीवी का है और इसमें उन्होंने पाकिस्तानी यूट्यूबर्स को एक बार फिर से एक्सपोज किया है। तो ये बड़ी दिलचस्प जो लड़ाई है पिछले कुछ महीनों में हम देखते आ रहे हैं कि जो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के बीच में चल रही है। पहले हमने देखा कि भाई रिबाह इमरान वाला बहुत पहले कांड हुआ, फिर उसके बाद शोएब और सना के बीच में कुछ लफड़ा हुआ, अब फिर से शोएब भाई जो हैं वो कुछ लेकर आए हैं, क्योंकि मुझे याद है कि शोएब और आबिद अली के ख़िलाफ़ वीडियोस बनाए गए थे, आ, उनके बारे में कुछ कुछ बातें बताई गई थी। उनमें सैयद मुजम्मिल भी थे, डेली स्वैग वाले, निमरा अमा, ये अपनी अनम, अपने परफेक्ट रिएक्शन वाले भी भाई थे, उन्होंने भी कुछ बातें कही थी। तो इनका आपस में ही कुछ चल रहा है। अब फिर इसमें कुछ नया आया है, अब इस बार ये लाया गया है शोएब चौधरी की तरफ से और आबिद अली की तरफ से। तो चलिए देखते हैं भाई कि ये लोग क्या कहते हैं इस पर।
आप लोगों को याद होगा कि पिछली चंद वीडियो में, तीन चार वीडियो में मैं आपको इशारे देता था कि यार मैं किसी मिशन के ऊपर हूँ। <laughs>
हाँ बिल्कुल, आप बात करें, बात को सीरियस रखें। मतलब ये वीडियो बहुत एक्साइटेड भी है मेरे लिए, बहुत ज्यादा एक्साइटेड है।
बात तो सुनो, बहुत मजे की, यकीन माने मुझे डेढ़ साल हो गए वीडियो करते हुए, लेकिन डेढ़ साल में जो मज़ा मैं इस वीडियो का लूँगा ना, शायद मैंने ऐसा मज़ा कभी भी किसी वीडियो का नहीं लिया होगा।
ऐसे ही है, ठीक है।
हो रहा हूँ।
आप उन्हें बताएं भी देखने वालों को कौन सा मिशन है, इससे पहले कि वो वीडियो छोड़ के चले जाएं।
अच्छा देखिए, मैं अपनी ऑडियंस को पिछले चंद वीडियो से बता रहा था कि मैं किसी मिशन पे हूँ, मैं आपके लिए कोई ऐसा चीज़ लेके आने वाला हूँ, लोगों की हकीकत दिखाने वाला हूँ। तो आज आबिद भाई अपना प्रॉमिस वो पूरा करेंगे। आज मैं आपको सारी चीज़ें बताऊँगा।
ठीक हो गया,
चंद महीने पहले आपने एक वीडियो देखी होगी अनम शेख के नाम से और एक निमरा, ये पता नहीं कौन सी यूट्यूब पर हैं, तो ये यूट्यूब पे आते हैं, कोई चैनल वगैरह है इनका।
ठीक है, हम्म हम्म हम्म
तो इन लोगों ने ना, एक वो अंकल भी बैठे हुए थे बीच में, तो ये सब ने मुझे किसी ने आगे दिखाया, तो मैं तो इन्हें जानता भी नहीं, ना मैं इनकी वीडियो देखता हूँ। मुझे किसी ने आगे दिखाया कि आबिद भाई इन लोगों ने आपके अगेंस्ट वीडियो बनाई है। अच्छा, उस वीडियो में क्या कहा जा रहा है, देखिए बात होती है, आप मेरे ऊपर कोई बात करें ना तो वो समझ आता है कि यार आप मुझे बुरा भला कह रहे हो।
ठीक हो गया, ठीक है,
जब आप मेरे करेक्टर के ऊपर बात करोगे जनाब, मैं खामोशी से नहीं बैठूंगा। तीन महीने वेट किया, आपके अंदर घुसा हूँ तीन महीने। मैं आपको बताता हूँ, आपके साथ एक वकील साहब थे, बड़े ही जीनियस इंसान हैं, उनकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ।
ठीक है।
मैं बुरा देखिए जी हाँ, मैं देखिए अच्छे इंसान को मैं बुरा नहीं कह सकता।
काशिफ सुलेमानी साहब, सर मैं जानता हूँ, ठीक है,
अगर मैं मोदी साहब को अच्छा कहता हूँ पाकिस्तान में खड़े होके, तो उनकी कोई अच्छी क्वालिटी है। इसी तरह अगर सुलेमानी अगर अच्छा इंसान है ना, देखिए वो वकील साहब हैं, पढ़े लिखे नॉलेज वाले इंसान हैं, तो उन्हें मैं बुरा नहीं कह सकता।
हाँ हाँ, ठीक है,
बात इधर से शुरू होती है, मुजम्मिल भाई डेली स्वैग वाले जो हैं ये मेरे पास आते हैं।
हम्म हम्म ठीक हो गया,
अच्छा, खुद नहीं आते, ये सबसे पहले अपनी टीम मेंबर मेरे पास भेजते हैं। इधर मेरी दुकान के बाहर खड़े होकर इंटरव्यू होते हैं, मैं इधर मौजूद नहीं होता, तो इनके टीम मेंबर आते हैं, आके मेरे लड़कों से पूछते हैं।
ठीक है,
मेरे माशाल्लाह पंद्रह लड़के मेरे पास काम करते हैं, आपके पास कितने करते हैं वो भी मुझे बता दीजिएगा।
हाँ हाँ, ठीक हो गया।
पंद्रह लड़के काम करते तो मेरे लड़के से आके इनके टीम मेंबर ने डेली स्वैग वाले खुद नहीं थे, उन्होंने आके पूछा कि आबिद भाई कौन हैं, कहाँ होते हैं, हमने उनसे मिलना है, उनसे बात करनी है।
हम्म हम्म। ठीक है, मिलना नहीं खरीदना है, सीधी सीधी नहीं नहीं ऑडियंस के पास इतना टाइम नहीं है, डायरेक्ट हम बात करते हैं और उसके बाद फिर हम इसके ऊपर वाइंड अप भी करेंगे।
उनका वो बाद में बताऊंगा ख़रीदना। सर ख़रीदने की तरफ, ख़रीदो फरोख्त की तरफ बाद में आएंगे ना, पहले जो हुआ है वो तो सुन लीजिए। उसने आके कहा कि हमने उनसे मिलना है, हमारे जो सर हैं ना वो उनसे मिलना चाहते हैं।
अच्छा। अच्छा।
अच्छा खैर मुख्तसर मैं दुकान पे आता हूँ तो मुझे बताया जाता है कि इस तरह आए हैं। अब मैं एक वीडियो देख रहा हूँ डेली स्वैग की, मेरी दुकान के आगे वीडियो बनी होती है, तो मैं अपने लड़कों को पूछता हूँ कि यार ये लड़का तो नहीं आया था मेरे पास, मतलब मेरे पूछने के लिए।
हम्म हम्म। ठीक
उन्होंने कहा ये नहीं है, लेकिन इनकी टीम का कोई मेंबर है, उनमें से कोई होगा।
ठीक हो गया,
मैं कहा चलें ओके करें। उसके बाद इनके इन्हें मैं फ़ोन करता हूँ, इनसे मैं पूछता हूँ कि भाई क्या मसला था, आप मेरी दुकान पे आए, खैरियत थी।
ठीक हो गया। उसी प्लान की वजह से वो जो हमने,
वो फिर हमने बैठ के प्लान बनाया और फिर हमने एक लड़की यूट्यूबर है उससे नंबर लिया इसका, मेरे पास तो नंबर भी नहीं था इसका, उस लड़की ने मुझे इसका नंबर दिया, इससे फिर मैंने प्रॉपर फ़ोन किया।
ठीक है,
हम लोगों ने बैठ के, आपका आप तो उस टाइम पता नहीं कहाँ थे, आपकी टीम था, आपका आपका पेपर था पता नहीं उस दिन, तो आपकी टीम के साथ मैंने अली भाई अली भाई से आप पूछिएगा, पूरी टीम ने बैठ के हमने एक प्लान बैठाया बनाया कि जाल में कैसे फंसाया जाए इन लोगों को, कि ये लोग जो कर रहे हैं गंदगी, कभी वो वकील साहब को ख़रीद रहे हैं, कभी वो लड़का जो पीछे वायरल हुआ है उसे ख़रीद रहे हैं, कभी आबिद अली को ख़रीदने आ जाते हैं।
मुझे सब, हाँ। ठीक है, ऐसे ही ऐसे ही है।
और भाई आबिद अली मकाऊ माल नहीं है, अपने पूरे ख़ानदान की प्रॉपर्टियाँ भी बेच दोगे ना तो जब भी आबिद अली को नहीं ख़रीद सकते।
और एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ, मुझे या आबिद भाई को भी शायद कोई इशू नहीं होगा, कोई किसी को पैसे देता है, कोई नहीं देता, कोई किसी के साथ वीडियो करता है, नहीं करता है। हमारी सोच थोड़ी, मतलब मैं अपनी बात करता हूँ, थोड़ी हट के है, आबिद भाई की भी ऐसी सोच है। लेकिन वहाँ पे दुख होता है कि जब हम जाते हैं आबिद भाई, हम जाते हैं कराची मंदिर को बचाने के लिए या उसके ऊपर आवाज़ उठाने के लिए, पीछे हमारे यहाँ से किसी ना किसी जो सा हमारे चैनल पर आके वीडियोज़ करते हैं, उन्हें पैसे दे के ख़रीद लिया जाता है। हम जाते हैं जड़ांवाला जब क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए आवाज़ उठाने, तो पीछे आबिद भाई या किसी इनके इनके जो से यहाँ पे शॉपकीपर हैं, इनके पास आके कहा जाता है कि आबिद भाई के साथ हमारी डील करवा दो। हम जाते हैं सिंध में मिनॉरिटीज़ की हेल्प करने, तो पीछे आप आ जाते हो यहाँ पे जो से अभी आजकल मिशन मून को लेके जो बंदा वायरल है, वो एक फनी सा करेक्टर थे, उन्हें उनके पास आप आ जाते हो। आपको एक दो दिन में वो भी इन्हीं के चैनल में या किसी ना किसी चैनल पर शायद देखने को मिलेगा। मकसद ये है भाई, आपके पास ज़्यादा पैसा है, आपके पास आईफोन है, आपके पास गाड़ी है, वो नो डाउट वो कहाँ से आई, वो आपने इंडिया के लोगों का एतमाद जीता, आपने उनको बेव मैं ये सीधा कहूँगा कि आपने उनको बेवकूफ़ बनाया, लेकिन बेवकूफ़ ऑडियंस नहीं होती, वो सब समझती है लेकिन इग्नोर करती है कि यार कोई मसला नहीं, इनको इंटरटेनमेंट के तौर पे ही देखा जाए। बट मेरा दिल दुखता है कि जब लोग आपके ऊपर, हमारे ऊपर, पाकिस्तानियों के ऊपर इतनी मुश्किल से, मतलब जो हमारा इस टाइम इमेज है, फिर भी वो इतमाद करते हैं और आप लोग जो उनसे उनके इतमाद के साथ खेलते हो और लोगों को ये कहा जाता है कि भाई इमेज इमेज अगर ख़राब होगा तो दस दिन बाद लोग भूल जाते हैं, लोग फिर देखने लग पड़ेंगे।
हाँ ये रिसेंटली हुआ भी है कि किसी का अगर इमेज ख़राब होता है तो दस पंद्रह दिन बाद वो इमेज दोबारा बहाल हो जाता है, उनकी वीडियो दोबारा देखी जाती है, ये होता है।
हाँ। ठीक है।
देखिए हमें इससे प्रॉब्लम नहीं है।
ये शायद सना अमजद की बात हो रही है, क्योंकि जब सना के खिलाफ वीडियो आई थी और सना ने पहले इनके खिलाफ वीडियो बनाई, जो आपस में इनका गुत्थम गुत्था चल रहा था, जो लड़ाई चल रही थी, वो आपस में क्या चल रहा है इनका, क्यों लड़ाई चल रही है पता नहीं, व्यूज का चक्कर है, पैसे का चक्कर है, I don't know. असलियत ये दोनों ही जानते होंगे, मुझे नहीं पता। बाहर से बैठ के जो मुझे लगा कि बेसिकली वही टीआरपी और जलन और जेलसी वाली लड़ाई थी। खैर जो भी है इनका अपना मसला है। लेकिन उसके बाद देखा कि बायकॉट सना और ये और वो चला, लेकिन फिर लोग भूल गए, फिर लोग देखने लगे, आ, फिर ऐसे ही कुछ और होगा, चलता रहेगा। चलो हमारा एंटरटेनमेंट हो रहा है, नो डाउट।
किसी की वीडियो देखी जा रही है, बहुत अच्छी बात है अगर कोई पैसे कमा रहा है।
ऐसे ही है,
अभी देखिए मैं पैसे कमाना चाहूँ शुएब भाई तो मैं पैसे कमा नहीं सकता?
ठीक है।
अल्हम्दुलिल्लाह कमा सकता हूँ, मैं इज्जतदार आदमी हूँ, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है।
और
हाँ जब ज़रूरत होगी तो जब कमाऊंगा भी, मुझे कौन रोक सकेगा पैसे कमाने से।
और दूसरे नंबर पे अगर आबिद भाई ने यूट्यूब से ही पैसा कमाना है, अभी आज ही हम अगर अनाउंस कर देते हैं, बल्कि अगर आप कहते हैं तो हम अनाउंस कर देते हैं आपके चैनल को, ठीक है।
बल्कि वो जो हमारा प्लान है आप कीजिए, अनाउंस कीजिए।
हम अभी आज ही ये यहाँ पे आपको नीचे चैनल का, आबिद भाई के चैनल का लिंक भी मिलेगा, आपको नजर भी आएगा, आप इसे सब्सक्राइब करें। और सेकेंडली ये चीज़ भी आप क्लियर करें आबिद भाई के वो जो लोग आपके पास आ रहे हैं उनकी नीयत या उनकी सोच आपने क्या फील किया, और वो लोग व्यूअर्स के बारे में क्या बात करते हैं ये भी बताएं।
सर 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 मैं आपको बताता हूँ, ये लोग वो हैं कि जो यूट्यूब स्टार्ट किया जिन लोगों ने, उनके बाद एक इंसान आता है, उसका नाम है शुएब चौधरी।
हम्म।
अच्छा वो जब आता है, आते ही आसमानों पे पहुंच जाता है, क्योंकि उसका काम अच्छा होता है, कंटेंट अच्छा होता है और वो बड़ा ही जीनियस तरीके से बात करता है, सच बोलता है। ये जब वो आसमान पे पहुंचता है, जो आपके सीनियर बड़े बने फिरते हैं ना, उन्हें तकलीफ़ होती है कि यार हम तो पहले थे, ये बाद में आया है, ऑडियंस इसे लाइक भी करती है, आसमानों पे भी पहुंच गई, इसकी व्यूअरशिप भी इस लेवल पे हो चुकी हुई है।
ठीक है,
वो इसलिए टांगे खे, पाकिस्तान का तो रूल है ना, आपको पता है, आप हमारी सियासत में देख लीजिए, किसी भी जगह पे देख लीजिए, जो बंदा तरक्की कर रहा होता है उसकी टांग खींची जाती है।
ठीक है, ठीक हो गया,
अच्छा दूसरा ये बताता हूँ, मैं उन लोगों को चैलेंज करने लगा हूँ जिन लोगों ने एक वीडियो बना दी थी ना अपने आप को मशहूर करने के लिए।
ठीक है।
देखिए जो बड़ा
अच्छा एक चीज़ याद आई, पहले आबिद भाई कहते थे कि नहीं नहीं मुझे यूट्यूब चैनल नहीं बनाना है, ये कोई ऐसा कुछ नहीं करना है, वैसा कुछ नहीं करना है, लेकिन आखिरकार मुझे लग रहा है कि ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग जो है वो उसी तरफ जा रही है। अब जैसा कि उन्होंने कह दिया कि यूट्यूब चैनल लेकर आएंगे, तो बढ़िया है, अच्छा है, अच्छी प्लानिंग की गई भाई, शुरू से प्रमोट किया गया, फिर इनको आगे बढ़ाया गया। और मैं इसमें कोई बुरा नहीं मानता, मैं इसमें कोई बुरा नहीं मानता। देखिए हर काम प्लान के साथ होना चाहिए, जल्दबाजी में कोई काम होता है तो वो खराब हो जाता है। अगर वो प्लान के साथ काम कर रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें कुछ नहीं है, वो आगे बढ़े भाई, खुद की मेहनत है, उसमें कोई और मैं मेहनत तो करने जाऊंगा नहीं उनके लिए, वो अपनी मेहनत करेंगे, अपना कंटेंट लेकर आएंगे, अपनी चीज दिखाएंगे, दर्शकों को पसंद आएगा तो पसंद देखेंगे, नहीं पसंद आएगा नहीं देखेंगे। जैसे मेरे साथ भी है, मेरे मेरे वीडियोस भी अगर दर्शक पसंद करते हैं तो देखते हैं, जो वीडियो नहीं पसंद आते वो नहीं देखते। तो ये तो सब कुछ दर्शकों के ऊपर है, ये कंटेंट क्रिएटर के ऊपर नहीं है। हाँ वो अपनी मेहनत से काम करेगा, सोहेब भाई भी अपनी मेहनत से काम कर रहे हैं, आबिद अली भी अपनी मेहनत से काम करेंगे। डेली स्वैग हो या अनम हो या ये जो भी काम तो खुद ही इनको करना पड़ रहा है ना। अच्छा भला बुरा आपस के खींचता जो भी है इनके अंदर है, बाकी कंटेंट बनाने के लिए तो हाथ पर हिलाना पड़ेगा भाई। तो आबिद अली भाई को बहुत बहुत शुभकामनाएं भाई आपको कि आप नया चैनल लेकर आएं, अपना कंटेंट बनाएं और लोगों को एंटरटेन करें। लोगों को पता नहीं आपकी क्या प्लानिंग है, किस तरह का कंटेंट लेकर आएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि जो भी लेकर आएंगे वो अच्छा लेकर आएंगे। मुझे पूरा इतना तो भरोसा है कि जो भी लेकर आएंगे वो अच्छा ही लेकर आएंगे।
इंसान होता है ना, छोटी मछलियों की कोशिश होती है कि उनका नाम यूज़ किया जाए और उनके नाम से हम भी बड़े बन जाएं। तो बड़े बनने के लिए किरदार भी बड़ा होना चाहिए इस चीज़ को।
ऊपर वाला है, मतलब एक तो आपका काम ऐसा होना चाहिए, उसके अलावा जी।
हाँ जी। अच्छा, मैं उन्हें चैलेंज ये करना चाह रहा हूँ कि आपको जिस माँ बाप के आप बच्चे हो, आपको उनकी कसम है कि आपने अब ये साबित करना है। आप कह रहे थे ना मेरे पास प्रूफ है, अब आपने साबित करना है कि आबिद अली कब बिका और कब आबिद अली ने पैसे लिए थे।
हम्म हम्म ठीक है आबिद, ठीक है,
आपने तो ये बात की थी ना कि आबिद अली ने पैसे लिए, ये तो फिफ्टी फिफ्टी पे, एक तो वो कह रही थी फिफ्टी फिफ्टी पे काम करता है, तो फिफ्टी फिफ्टी अब आपने बताना भी, ऐसे मुंह उठा के किसी को इल्ज़ाम नहीं लगाते।
ठीक हो, ठीक हो गया।
हाँ, अगर कहीं से कोई बात निकलेगी तो मैं आपको पहले बताता हूँ सर, मैंने मुजम्मिल के साथ डेढ़ डेढ़ घंटे की मीटिंग की है।
हम्म और उसमें क्या क्या बातें की, मतलब ये हो गया ऐसे।
जी हाँ,
इस वीडियो के बाद रिएक्शन आएगा कि ये देखें आबिद भाई ने ये बात कर दी थी, आबिद भाई तो खुद पैसे मांग रहे थे।
तो सर मैंने मांगे हैं पैसे, वो तो हमारा प्लान का हिस्सा है।
जबरदस्त, ऐसे ही है।
मैंने उससे पाँच लाख रुपए भी मांगे हैं। उसे मैंने कहा मैं परेशान हूँ, मेरा कारोबार डिस्टर्ब हुआ हुआ है।
ठीक हो,
और भाई ये मेरा कारोबार डिस्टर्ब लग रहा है आपको कहीं से?
मुझे सब पता। और ये शॉ इस इस ब्रांच के अलावा पीछे ठीक हो गया।
सबसे छोटी ब्रांच है हमारी ये, सबसे छोटी, और कम से कम पंद्रह लाख बीस लाख रुपए का माल ये मेरी ब्रांच पे लगा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह।
इसके अलावा और भी कैमरा मैन अगर दिखाएं, ठीक हो गया, ऐसे ही है।
तो मकसद ये है कि जो बंदा इतना बड़ा बिजनेसमैन हो।
आबिद भाई वो ऑफर्स बताएं जो डेली स्वैग की तरफ से, कॉपी स्वैग की तरफ से, सॉरी अगर आपको बुरा लगे क्यों, लेकिन ये सच है, कॉपी
जी सर, मुझे परसेंटेज के ऊपर आया था कि देखें शुएब चौधरी के साथ, अब उसने मुझसे पूछा कि आप शुएब चौधरी के साथ डेढ़ साल से चल रहे हो, आपको कितने पैसे मिले? मैं कहा यार मैंने तो आज तक किसी पैसे की ना डिमांड की है, ना उसने मुझे कभी दिए हैं। तो फिर मैंने उसे कहा कि भाई एक तो मुझे पैसों से प्यार नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ऑडियंस सर, ऑडियंस तो हमारी जान है, ये ऑडियंस है तो उस चीज़ की वजह से हम लोग खड़े हुए हैं, हम उनसे बात करते हैं, वो हमें सच्ची बात को लाइक करते हैं,
ऑडियंस से प्यार है, ठीक हो गया।
ऑडियंस है तभी तो डॉलर्स हैं, प्यार वार तो बात की बात है, ऑडियंस है तो डॉलर्स हैं, ये भी सच्चाई है। मतलब मैं बुरे किसी सेंस में नहीं कह रहा हूं भाई, कोई भी काम करेगा, टाइम लगाएगा, अपना दिमाग लगाएगा, मेहनत करेगा तो भाई बदले में कुछ पाने के लिए करता है आदमी, तो इसमें कोई बुराई नहीं है।
वो इतने प्यारे comment करते हैं, उन comment पे अपनी जान देता हूँ मैं तो।
लेकिन आबिद भाई दुख ये होता है, मुझे पर्सनली ये दुख होता है। अब एक कॉमन सेंस वाली बात है, मैं किसी के अगेंस्ट वीडियो क्यों बनाऊंगा? मतलब पहले भी मैंने किसी के अगेंस्ट स्पेशल किसी के अगेंस्ट वीडियो नहीं बनाई। अगर कराची में मैंने वीडियो बनाई थी तो सबके लिए बनाई थी, लेकिन आज ये वीडियो मैं स्पेशल ये आबिद भाई को जो बंदा डिस्टर्ब कर रहा है, और एक दिन से नहीं दो माह से डिस्टर्ब कर रहा है, कॉपी स्वैग डेली स्वैग जो इनका नाम है, इनके लिए बनाना चाहता हूँ कि आपको शर्म आनी चाहिए। शर्म इस वजह से आनी चाहिए कि आप अपने काम पे फोकस करने के बजाय दूसरों को नीचे। अच्छा वो बात बताएं जो आप बता रहे थे कि वो कहता है कि भाई मैंने किसी तरीके सुहेब को नीचे लेके आना है, खुद मतलब आप ऊपर जाओ जाओ, लेकिन नीचे लेके आना वाला।
वो कहता है कि ये कुछ भी नहीं है, ये बच्चा है कल का, कल का बच्चा जो है ना, इसे तो मैं ऐसे कर दूंगा, मैं वैसे कर दूंगा। तो मैं कि यार शुएब भी कोई छोटी चीज़ नहीं है, उसे भी आपने इजी नहीं लेना, वो भी ऐसे भी कर सकता है और वैसे भी कर सकता है।
ठीक हो गया, ठीक हो गया। नहीं मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मेरे साथ ये ऑडियंस है, ये बहुत कुछ कर सकते हैं, मैं क्या कर सकता हूँ। और आज तक मैंने क्या किया, अगर मिनॉरिटीज़ के लिए आवाज़ उठाई, वहाँ पे जाके मैंने सिंध में अगर आवाज़ उठाई और यूनाइटेड नेशंस तक आवाज़ गई। मेरे टीम मेंबर से रिक्वेस्ट है कि वो चीज़ें साथ क्लिप, पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में हमारी बात की गई, हमारे चैनल की बात की गई, हमने जो मिनॉरिटीज़ के लिए वहाँ पर मिशन सेव मंदिर की बात की, वो वहाँ पर क्लिप चले। तो ये मेरी बड़ी अचीवमेंट है और ये मेरी वजह से नहीं, आप लोगों की वजह से हुआ, आप लोगों के देखने की वजह से हुआ। अच्छा, और इसके अलावा आप क्या कहेंगे आबिद भाई इन चीज़ों के ऊपर?
जब सर दुख होता है, तकलीफ़ होती है कि देखिए हम लोग पाकिस्तानी हैं, एंड घूम फिर के हम लोग हैं तो पाकिस्तानी, आपस में हम लोग बहन भाई हैं। अभी आप देखिए ना कि एक लड़की जो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है, उसके करेक्टर के बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं।
ठीक है,
एक वीडियो में वो कह रही है कि मुजम्मिल और एक वो हम मुजम्मिल और वो एक लड़की निमरा और हम हम तो आपस में बहन भाई हैं।
हम बहन भाई हैं, ठीक है।
अब ये देखिए ना कि वो कहता है मेरे निकाह में।
ए,
अब शोएब भाई मैं बताता हूँ आपको, मैंने दुनिया का बुरा तरीन इंसान मैंने बनाया है।
ए, मुझे अच्छा ठीक है, ठीक है,
सर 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 मैं बताता हूँ, इसकी डिटेल भी बताऊँगा आपको। मैंने कंजूस, घटिया, बुरा, क्योंकि सर जब किसी से कोई प्लान होता है ना, जब किसी के अंदर घुसना होता है तो हकीकत सामने लाने के लिए सबसे पहले अपने आप को बुरा करना पड़ता है।
हकीकत सामने लानी हो, ठीक हो गया,
इवन के मैंने उसमें ये बताया कि शुएब से मैंने पाँच लाख रुपए मांगे और शुएब ने मुझे नहीं दिए।
ठीक है। तो ये आपने वैसे झूठ भी नहीं बोला मैंने।
शुएब से मैंने शुएब से मैंने दो लाख रुपए मांगे, शुएब ने मुझे नहीं दिए।
<laughs>
अब मुझे एक बात बताइए, जिस बंदे की क्रीम ब्लॉक मार्केट में पांच ब्रांचें हों, एक दुकान हो, पाँच सात लाख का डेली माल आता हो, महीने की साठ सत्तर लाख का कारोबार करता हो जो बंदा, वो दो चार पाँच लाख पे बिक जाएगा? या वो शुएब को कहेगा मुझे पाँच लाख दे या मुझे दो लाख दे? जिस भाई ने डेढ़ साल में ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, जिस इंसान ने डेढ़ साल में शुएब से कभी कोई पैसा नहीं मांगा, ना शुएब ने कोई पैसे की आज तक बात की, ये दो टके के लोग मुझे कहेंगे बिकाऊ माल।
नहीं, ए, एक मिनट आबिद भाई देखें,
सर सुनिए, ये मुझे कहेंगे बिकाऊ माल है, फिफ्टी परसेंट पे काम करते हैं, ये मुझे कहेंगे। और भाई अपनी पहले आप देखो, आप कौन हो? आप मुझे जानती हो? कभी मेरे साथ फ़ोन पे बात हुई है? कभी मुझे मिली हो आप आके? आप कैसे मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगा सकती हो? तो सबसे पहले अपने गिरेबान को देखता है। आपके बारे में बताऊंगा ना तो आप परेशान हो जाओगी, ये भी ज़हन में रखो।
ठीक हो गया,
लेकिन हम औरतों की इज्जत करते हैं, हम औरतों की लाज रखते हैं, वरना अभी तक तो आपका मैं वो बताता कि आपके घर वाले आपकी वो करते कि लग पते जाते हैं आपको।
ज़बरदस्त, ठीक है, बिल्कुल। और ये चीज़ें हम इस वीडियो में ही क्लियर करेंगे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पर्सनल चीज़ें हैं, वीडियोस हैं। मैं ऑडियंस को ये बताना चाहता हूँ जो कि मेरे पास डेढ़ साल पहले पहुँच चुकी थी, मेरे यहाँ से वहाँ से कुछ लोगों ने मुझे वीडियोस भेजी कि भाई ये देखें, ये दो यूट्यूबर्स हैं जो कि आपके ऑफिस में आते हैं।
सर आप एक और सुनिएगा, एक और सुनिए।
एक मिनट मैं ये चीज़ क्लियर कर दूँ, ऑफिस में आते हैं, वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए आते हैं और क्या क्या चीज़ें वहाँ पर करते हैं, क्या क्या हरकतें करते हैं। एक साइड पर बहन कहते हैं और एक एक मतलब वो जो सी जिनका आप नाम ले रहे हैं वो एक साइड पर कहते हैं हम बहन भाई हैं, जो दूसरा है वो उनका क्या नाम है, डेली
जी जी वो बिल्कुल हुआ था।
डेली स्वैग वो आ, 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 मुजम्मिल मुजम्मिल।
स्वैग हम हाँ हमारे हम मुजम्मिल हाँ, और हमारी टीम उसे डेली स्वैग नहीं कॉपी स्वैग कहती है ज़्यादातर, क्योंकि आपने मोस्टली कंटेंट देखा होगा कॉपी का। और आप उन्हें कह रहे हैं कि वाइफ हैं, ये साथ साथ चीज़ें हम रिकॉर्ड जो रिकॉर्डिंग्स हैं ये हम आपको सारे साथ साथ इसी वीडियो में दिखाएंगे।
अच्छा होता क्या है भाई, बहन भाई के रिश्ते को इतना बुरा नहीं बनाना प्लीज़, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में मुसलमानों में
हम्म हम्म क्योंकि अभी अभी दो दिन पहले रक्षाबंधन गुजरा और वो लोग बड़ी इस हवाले से रिस्पेक्ट करते हैं।
जी सर, और बहन भाई का बड़ा ही पाक और बड़ा ही नेक रिश्ता होता है। प्लीज़ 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 इस रिश्ते को ख़राब ना कीजिए।
ठीक हो गया,
अभी आप देखिए कि पूरी दुनिया हंसेगी हमारे ऊपर कि यार अभी आप बहन भाई कह रहे हो एक वीडियो में, क्या अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हो,
ऐसे ही है।
लेकिन मैंने तो सुना है कि पाकिस्तान में ये तो बड़ा आम आम है, चाचा की बेटी से जो बहन होती है उससे भी शादी हो जाती है, फूफी की बेटी से भी शादी हो जाती है, मतलब ये बड़ा आम है आप लोग के कल्चर में। और ये मैं नहीं कहता भाई, आपके यहाँ से ही खबरें आती हैं, आपके यहाँ से ही चीजें आती हैं, और आपकी बाकायदा मीडिया में भी इस बात पर चर्चा होती है कि भाई कैसे बहन भाई की शादी हो गई, फूफीजाद बहन से शादी हो गई। भाई हमारे यहाँ तो बड़ा क्लियर मसला है भाई, बड़ा क्लियर, मतलब ये जो सेट किया हुआ है। हमारे यहाँ गोत्र सिस्टम है, उसमें जैसे क्या होता है कि आप अपने फादर का गोत्र, अपनी मदर का गोत्र और अपनी नानी का गोत्र, मतलब अपने दादी का गोत्र, अपने दादी इन द सेंस की मतलब दादी नहीं सॉरी, हाँ दादी का गोत्र भी होता है कहीं कहीं, इनमें शादियां नहीं होती, मतलब वो सेम गोत्र हो जाते हैं, तो इसलिए हम लोग उससे बाहर शादियां करते हैं। लेकिन जहां तक मुझे जानकारी है कि आपस में शादियां बहुत ज़्यादा होती हैं पाकिस्तान में, या आप लोग बताइएगा मुझे भाई, क्योंकि आपकी मीडिया पे ही रिपोर्ट्स पढ़े थे मैंने कि भाई आपस में ही शादी करने से कुछ जेनेटिक बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं आप लोगों के अंदर, तो ये मुझे ज़्यादा डिटेल नहीं पता, आपकी मीडिया की कुछ रिपोर्ट्स पढ़ी थी मैंने तो उसमें मुझे पता चला था। तो ठीक है, तो इसमें क्या है।
अपनी ऑडियंस को बेवकूफ़ बना रहे हो कि आप उसमें खड़े होकर कह रहे हो जी हम तो बहन भाइयों की तरह हैं, और एक बंदा कह रहा है कि मेरी वो वाइफ है, मैंने तो निकाह किया हुआ है उसके साथ।
वाइफ है, मैंने शादी कर ली है, निकाह कर लिया है।
तो यार ये कितनी घटिया बातें आप कर रहे हो।
और इसी बात से याद आया, वैसे तो
और अनम अनम के ऊपर मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा है और निमरा के ऊपर कि यकीन मानिए जब भी आप किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं ना, कम से कम उसकी तस्दीक कीजिए, आप देखिए कि ये शख्स ऐसा है भी कि नहीं है।
ठीक हो गया।
और बात आपका पूरा ख़ानदान अपनी प्रॉपर्टी भी बेच दे तो आबिद अली को नहीं खरीद सकता। आप आबिद अली की बात करोगे?
अच्छा एक और चीज़, ये ये जो बात चल रही है कि भाई ये ख़रीदा फिफ्टी फिफ्टी और बहन और भाई और इसके अलावा जो बेगम है निकाह किया है, इसको लेके मैं एक चीज़ और क्लियर करता चलूँ। आने वाले कुछ ही दिनों में मैं भी जो मुझे इर्द गिर्द से खबर आ रही है कि एक ऐसा क्लिप है इन दोनों का, निम अपना अनम का और मुजम्मिल का, एक ऐसा क्लिप है जो मैंने देखा है, इवन और भी कुछ यूट्यूबर्स ने देखा है, इवन इंडिया के कुछ यूट्यूबर्स ने भी देखा है, उन तक भी वो पहुँच चुका है। आने वाले दिनों में शायद वो क्लिप आप तक पहुँचे और इल्ज़ाम मेरे पे आबिद भाई लगाया जाएगा कि इन्होंने देखें ये पर्सनल चीज़ वायरल कर दी है, इन्होंने पर्सनल जो सा है किस तरीके से जो क्लिप है। हालांकि मैंने अगर वायरल करना होता, मैंने अगर वो क्लिप को अपलोड करना होता तो डेढ़ साल से मेरे पास मौजूद था। आबिद भाई आप इस चीज़ को जानते हैं, डेढ़ साल से मेरे पास मौजूद था, मुझे किसी ने भेजा था तो मैं डेढ़ साल में कर सकता था, लेकिन मैंने पहले भी नहीं किया, अब भी नहीं करूँगा।
जी बिल्कुल।
अगर होगा मैं भी आप लोगों की तरफ से ही हो जाएगा।
अच्छा आबिद भाई वाइंड अप करते हैं बात को, मुझे ये बताएं ये जो इन
शुएब भाई आज वाइंड अप का मूड नहीं है, आगे पीछे
हम्म कॉल, अच्छा कॉल पहले तो क्लियर करें, क्योंकि इसके बाद आप वो उधर से भी वीडियो आएगी कि ये देखें आबिद भाई तो ये कह रहे थे।
तो आबिद भाई ने तो कहा है, मैं तो पहले बता रहा हूँ, मैंने उसमें बिकने की बात भी की है, मैंने शुएब को बुरा भला भी कहा है, मैंने शुएब को दुनिया का बुरा इंसान भी कहा है।
इतमाद में लेने के लिए,
इतमाद में लेने के लिए करना पड़ता है। जब वो मेरे ऊपर खड़ी होके कह रही है कि आबिद अली बिकाऊ माल है, तो मैं फिर इनके लिए गेम नहीं खेलूंगा कि ये मियाँ बीवी को पकड़ूं पहले मैं और ये बहन भाइयों को पकड़ूं पहले मैं।
ठीक है, हम्म हम्म ठीक हो गया। मियाँ बीवी या बहन भाई, ये तो अब आप अपनी वीडियो में बता दीजिएगा, क्लियर कर दीजिएगा, नहीं तो कुछ ही दिनों में शायद आप लोग वो वीडियो ही वायरल करके सब कुछ क्लियर कर दें।
हाँ जी।
मेरी तरफ से वो चीज़ वायरल नहीं होगी, मैं आपको ये गारंटी देता हूँ। और कोशिश करूँगा जिन लोगों के पास वो चीज़ें, वो वीडियोज़ मौजूद हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट करूँ कि ऐसा ना किया जाए, क्योंकि आपके कैरियर का सवाल है, आपके फ्यूचर का सवाल है।
और ये भी बताता चलूँ, देखिए आबिद अली ना कोई ब्लैकमेलर है, ना आबिद अली किसी को तड़ियाँ लगाता है। देखिए जब आप किसी की इज्जतदार आदमी को छेड़ेंगे ना, आप जब किसी को आप टच करेंगे, किसी के करेक्टर पे आप बात करेंगे, तो वो आपको नोच लेगा, वो छोड़ेगा नहीं अगर सच्चा होगा तो।
हम्म करेक्टर के ऊपर आप, क्योंकि जो
और तीन महीने मैंने सब्र किया, मुझे पता है मुझे रातों को नींदें नहीं आती थी, मैं तड़पता था, मेरे कारोबार डिस्टर्ब हो गए हुए थे, मैं अपने कारोबार पे टाइम नहीं दे सका, अपनी फैक्ट्रियों में टाइम नहीं दे सका। अब मुझे चौबीस चौबीस घंटे काम करना पड़ता है फैक्ट्री पूरी, अब तवज्जो लेके आया हूँ ना उधर, पूरा ध्यान मैंने किया है।
बिल्कुल ऐसे
तो यकीन कीजिए आपकी वजह से मेरी नींदें डिस्टर्ब हुई। तीन महीने मैं तड़पा उस चीज़ को लेके, मैं आपके पीछे पीछे सर मेरे इल्ज़ाम के लिए मैंने तीन महीने आपको ढूंढा, आपके अंदर घुसा, घुसने के बाद अपने वीक पॉइंट दिए कि पकड़ो मेरे वीक पॉइंट, लेकिन मैंने आपको नहीं छोड़ना।
कि यार मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया।
पाकिस्तान में लाइट चली गई है जी, मुबारक हो
पाकिस्तान की कंडीशन ये है, देखें मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान की कंडीशन ये है, यहाँ हमारे पे लाइट नहीं है, हम बेशक बात करते हैं कभी नेबर की, कभी किसी कंट्री की डेवलपमेंट की, लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि हमें, अच्छा बड़ी बात ये है, आपको अगर मुझे नीचे डाउन करना है या मुझे कॉपी करना है तो आप वो कॉपी करें ना जो हम कश्मीर में जाके लोगों की हेल्प करते हैं, आप वो कॉपी कर सकते हैं जो हम सिंध में जाके लोगों की हेल्प करते हैं। इवन लाहौर में ये कहा जाता है कुछ लोगों की तरफ से, यार वो तो इतना दूर है, हमारे पास पैसे नहीं है, हम कैसे जाएंगे। और दूसरे नंबर पर यह कहा जाता है ये तो सुहेब सिर्फ हिंदुओं की हेल्प करता है उनसे व्यूअरशिप लेने के लिए, क्या हमने कश्मीर में मुसलमानों की हेल्प नहीं की, जड़ांवाला में क्रिश्चियंस की हेल्प नहीं की, या
आपको। अच्छा शुएब भाई मैं बात काटता हूँ, आपने ईमानदारी से बताना है। आबिद अली, मुझे ना तकलीफ अंदर से निकल नहीं रही। आबिद अली को इन्होंने कहा कि बिकाऊ माल है। अगर आबिद अली बिकाऊ माल होता, जड़ांवाला में जाके लोगों की हेल्प करता।
ऐसा ही है, मैं इस चीज़ का गवाह हूँ,
उससे पहले जब राशन बांटे उसमें मैं आपका हिस्सेदार था, मैं लोगों को राशन अपने पल्ले से बांटता।
ऐसा ही है,
मैं तो कहता मैं यूट्यूब, अच्छा एक और चीज़, मैं कमाना चाहूँ पैसा तो मैं इसमें कौन सी बुराई है?
कोई बुरी बात नहीं है,
मैं कमाना चाहूँ तो मुझे कौन रोक सकता है पैसे कमाने से? आप मुझे बिकाऊ माल कहोगी, बिकाऊ तो आप खुद हो जो सारा दिन बैठ के इंडिया की झूठी तारीफें करते हो, ऑडियंस को झूठ दिखाते हो, पीछे आप क्या करते हो और डॉलर कमाते हो आप लोग, बिकाऊ तो आप लोग खुद हो।
ऐसे ही है। हम्म हम्म ठीक है, नहीं अब ऑडियंस के लिए क्या मैसेज है, ख़ास तौर पे कॉपी स्वैग के लिए, डेली स्वैग के लिए, या इस तरह के जितने भी लोग हैं इनके लिए आप क्या, मतलब ऑडियंस के लिए क्या मैसेज देंगे कि इन लोगों को क्या आप जो है वो आप
ऑडियंस को मैं ये कहूँगा कि देखिए आप बहुत पढ़े लिखे लोग हो, आप बड़े जीनियस लोग हो। आप तो मैंने मैं तो ये देखता हूँ कि आप एक मिनट में इंसान को जज कर लेते हो कि ये फेक है या सही है।
तो प्लीज़ आपने अब जो नेक्स्ट वीडियो मेरे अगेंस्ट आएंगी ना,
नहीं अगेंस्ट आने दें, उसकी हमें कोई टेंशन नहीं है,
आपने जज करना है कि सच्चाई क्या है और झूठ क्या है। देखिए जब मैं आपको खुद बता रहा हूँ कि ये मामलात हैं और मैंने खुद पकड़ा है, चलेंगी रिकॉर्डिंग है, मैंने उसमें पता नहीं क्या क्या कुछ नहीं कहा हुआ सर, डेढ़ डेढ़ घंटे की टॉकिंग है और मैं जज्बाती इंसान हूँ, मैं पता नहीं क्या क्या कुछ बोल जाता हूँ, उसमें पता नहीं क्या क्या कुछ आया होगा, लगाओ भाई।
ठीक है, और आपकी रिकॉर्डिंगें भी चलेंगी। <laughs> ठीक है,
अच्छा एक और चीज़ बताता हूँ, अगर वो एक क्लिप चलाएगा हम दस क्लिप चलाएंगे, ये भी ज़हन में रखिएगा, हमारे पास भी बहुत सी रिकॉर्डिंग्स हैं।
तो इधर ऐसे ही है। और हम हमने ख़ास तौर पे सुलमानी साहब की क्लिप तो अभी चलाते हैं कि जो जिसमें वो प्रॉपर कहा जा रहा है। देखें मेरा आज ये जिम्मेदारी है, ये जिम्मेदारी ये नहीं, मैं आपको पहले क्लियर कर चुका हूँ कि मेरा इस टाइम पे किसी से कंपटीशन नहीं है। अगर आपकी आपकी नीचे वाली सोच, मतलब जैसी आपकी सोच है उस लेवल पे भी जाके अगर देखा जाए कि व्यूअरशिप व्यूअरशिप अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी ऑडियंस हमें जो पसंद करती है, देखती है, जो सा वो आपको जो सा अनसब्सक्राइब करने पर आए हुए हैं और हमें जो सा वो सब्सक्राइब करने पर आए हुए हैं, ये सब चीज़ें क्लियर हैं। ऐसे माहौल में मुझे कितने टीम मेंबर्स ने,
Sir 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 इज्जत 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 अल्लाह पाक देता है। देखिए उस अल्लाह का नाम हमने भगवान रखा हुआ है, हमने गॉड रखा हुआ है, हमने मुख्तलिफ तरीक़ों से उस अल्लाह का नाम रखा हुआ है, लेकिन है वो अल्लाह ही।
हाँ
मतलब किसी का वो भगवान है, किसी का क्रिश्चियन है, बन, किस बंदा तो वो खुदा तो एक ही है ना, खुदा तो सबका वही है, उसके नाम मुख्तलिफ हैं।
ऊपर वाला ऐसे ही
तो मैं उस खुदा की कसम खा के कह रहा हूँ आप लोगों को कि यकीन कीजिए कि शोएब चौधरी एक नंबर आदमी है, मैं झूठ नहीं बोल रहा। मैंने एमी नहीं डेढ़ साल इस बंदे के साथ, सर सुनिएगा, सुनना पसंद किया करें, डेढ़ साल मैंने एमी नहीं एक शख्स के साथ गुजार दिए, कोई तो क्वालिटी होगी।
ठीक है,
और कंजूस तरीन इंसान है ये बंदा, इसे मैं इतनी बातें सुनाता हूँ। इसका ज़रा आज मोबाइल देखिए, मोबाइल दिखाना ज़रा, ये बंदा अपना मोबाइल नहीं नया लेता, इसे एक ज़रा कहीं आप कहीं, अब ये देखें मोबाइल चेक करें ज़रा।
नहीं अभी ऑफ भी हो चुका है, लेकिन ये देख, और ये एक चाहते ना चाहते हुए एक दो दफ़ा पहले रिकॉर्डिंग में भी आ चुका है, नीचे comment आ चुके हैं कि भाई यूट्यूब से इतना पैसा कमाते हो तो आप ये नया मोबाइल क्यों नहीं ले सकते, अच्छी ड्रेसिंग क्यों नहीं करते, ये नहीं क्यों नहीं करते, वो क्यों नहीं करते। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये चीज़ें वो लोग करते हैं जिन्होंने ये पहले शायद देखी ना हो। मैंने शुरू से इन चीज़ों को बहुत करीब से देखा है। इवन यूट्यूब पे के आने के बाद, यूट्यूब के ऊपर अपना काम स्टार्ट करने के बाद मैं अगर ये कहूँ कि मैं इन चीज़ों से दूर हुआ हूँ क्योंकि मुझे हकीकत का पता चला है कि दुनिया किस हाल में रह रही है। ज़्यादा इस वीडियो को हम जो है ना वो बखेरेंगे नहीं, वाइंड अप की तरफ आते हैं। सुलमानी साहब ठीक हो गया, सुलमानी साहब के हवाले से जो आप बात कर रहे थे जी, लाख लाख रुपया कमा रहा है, ये है वो है,
जी हाँ देखिए वो सलमानी सर जो है ना, मैं सर कहूँगा, बड़ा जीनियस आदमी है वो।
वकील साहब कह लें, एडवोकेट साहब कह लें,
तो उनके लिए मैंने एक दिन ना उसे कहा, क्या नाम है, मुजम्मिल को, मैं कि यार इतना जीनियस आदमी है वो, तो उसे ज़ाया कर रहा है यार, उसे मतलब सही तरीके से लेके चलो।
अच्छा
कहता यार हर टाइम वो नशे में होता है, मैं अब उसके लिए क्या बात करूं, मैं उसे क्या समझाऊं।
ठीक है,
तो मतलब ये है कि जिसके साथ आप चल रहे हो, आप उसके लिए भी ये बात कर रहे हो कि यार वो नशे में होता है, आपने क्यों नहीं मुझसे आज तक ऐसी बात की।
नहीं देखें हमें भी बहुत सी चीज़ों का पता है, लेकिन कुछ चीज़ें पर्सनल होती हैं। आबिद भाई देखें आप में भी बहुत खामियां होगी, आप दूध के धुले नहीं, मेरे में बहुत खामियां,
और फिर मुझे कहते फिर मुझे कहते हैं कि सलमानी साहब के देखें जी ट्वेंटी के आ रहे हैं, थर्टी के आ रहे हैं, फिफ्टी के आ रहे हैं, उसके बावजूद वो लाख लाख रुपया महीना हमसे ले रहे हैं।
और आप अगर
तो आप अगर आजो आबिद भाई, आप तो बड़े फेमस हो, आप ये और वो, भाई मेरे यार मैं ऐसे सर अपना पकड़ के बैठ गया हूँ, खुदा की कसम।
हाँ हाँ ऐसे ही है।
वो यार तुम आबिद अली को ऐसा समझते हो, इतना छोटा समझते हो कि दो चार पाँच लाख हो मेरे शहजादे जिस दिन ज़रूरत होगी ना।
नहीं नहीं, दो चार पाँच लाख नहीं, वो आपको अगला भी प्लान बताए ना, सुपर चैट का यूट्यूब चैनल बनाएंगे, सुपर चैट आएगी, दुबई जाएंगे।
ओ भाई जी super chat, super chat duper chat you know, और दुबई चैट और दुबई के ऊपर वाला चैट।
हाँ
मैं कौन दुबई जाएंगे जी, इंडिया जाएंगे, बांग्लादेश जाएंगे और ये मुझे लेके जाएंगे, मैं कोई पैसा भी नहीं दूंगा। अच्छा आबिद अली लालची होता, कभी ये सोचिए, आबिद अली तो इस टाइम इंडिया भी गया होता, आबिद अली तो दुबई भी गया होता, आबिद अली सुपर चैट से लोगों से फेक तरीके से पैसा भी इकट्ठा कर रहा होता।
और मैं नहीं नहीं मैं आपको ये बता दूं, अगर वो लोग आपको लेके जा सकते होते तो आपसे पहले वो कम से कम खुद चले गए होते। आप शायद दुबई का विजिट करके आए हैं जो आपने।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं भाईजान दुबई भी गया हूँ, अब अच्छा अफगानिस्तान भी मैं गया हूँ, ठीक हो गया।
अच्छा ठीक हो गया,
चाइना तो मैं अक्सर जाता हूँ काम कारोबार के लिए।
बिजनेस के सिलसिले में
तो भाई मेरे जिस शख्स के जो दुबई भी जाता है, चाइना भी जाता है, अफगानिस्तान भी गया हूँ, ईरान भी गया हुआ हूँ। अब मैं चार मुल्कों के आपको नाम बता दी।
ठीक हो गया, जो नेबर कंट्रीज हैं वो आपने ऑलमोस्ट
आ, हाँ जी, और आबिद अली को आप इजी ले रहे हो, दो चार पाँच लाख से ख़रीदना चाहोगे तो ऐसा कुछ नहीं है भाई।
ठीक है,
पहले आबिद अली के बैकग्राउंड देखो, आबिद अली कौन है, फिर आपको समझ आएगी कि आबिद अली कहते किसको हैं।
ठीक हो। यहाँ पे मैं अपनी तरफ से ये मैसेज देना चाहता हूँ कि जितने भी फेक हैं, और मैं ये सोच रहा हूँ मेरी टीम ने मुझे बहुत रोका, लेकिन जब आप किसी के पर्सनल इश्यूज़ के अंदर आ जाते हो, मैं अपनी अगर बात करूँ, मेरे पर्सनल नंबर आपने जो उनसे लीक किए, आप कश्मीर जाते हैं, मैं ऑडियंस के लिए कहना चाहता हूँ ये डेली स्वैग, कॉपी स्वैग और इसके साथ जो गैंग है, कश्मीर जाता है वहाँ पर किसी से वीडियो करता है और नंबर हमारा दे देता है कि भाई ये नंबर है, आप इसके ऊपर राब्ता करें। और ये लोग वही लोग हैं जो अपना बाजार में इंटरव्यू करते हैं, किसी मार्केट में इंटरव्यू करते हैं, और अगर इनसे कोई पूछता है कि आप इंडिया की बात कर रहे हो तो ये कहते हैं कि हम तो इंडिया को काउंटर करते हैं, जो इंडिया का एजेंट है वो सोहैब चौधरी है, उसे पकड़ें, बड़ी मछली को पकड़ें, आप हमारे ऊपर बात करते हैं उसे पकड़ें। यानी आप यहाँ पे ये बात करते हो और वहाँ पे जाके आप जो है वो अच्छी अच्छी बातें करते हैं, तारीफें करते हैं।
शुएब भाई हमें हमें
अब ये चीज़ नहीं चलेगी। मेरी टीम ने मुझे रोका कि आप इस कंट्रोवर्सी में ना पड़ें, आपका भी इमेज ख़राब हो सकता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ मुझे मेरे देखने वालों के ऊपर यकीन है और मुझे अपनी नीयत के ऊपर यकीन है कि मैंने आज तक गलत नहीं किया, गलतियाँ हुई होंगी, लेकिन जानबूझ के ना तो मैंने कभी किसी ट्रस्ट किसी, किसी के ट्रस्ट के साथ खेला है, ना मैंने ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाया है। आप लोग हमेशा ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाते हैं और अब ये हम मिशन प्रॉपर स्टार्ट कर चुके हैं कि जितने भी झूठे यूट्यूबर हैं, जितने भी यूट्यूबर हैं, ऑडियंस के साथ मिलके, मैं अकेला नहीं, हम सब ऑडियंस और हमारे जितने भी ये टीम मेंबर हैं मिलके, जितने भी फेक यूट्यूबर हैं, जो भी झूठ बोलते हैं, जो भी एक्टिंग करते हैं, सबको हम बारी बारी करके एक्सपोज करेंगे और ये विद प्रूफ करेंगे।
शुएब भाई शुएब भाई शुएब भाई शुएब भाई
ये तो एक सोलो वीडियो ऐसे ही हम कर रहे हैं, आने वाली वीडियो में कुछ ही दिनों में हम प्रॉपर चीज़ें लेके आएंगे, प्रॉपर वीडियोस लेके आएंगे, प्रॉपर क्लिप्स लेके आएंगे, जिसके बाद आप लोग वैसे ही यूट्यूब से शायद भाग जाएंगे। जी
अच्छा मैं बताना ये चाह रहा था कि मैंने पहले प्लान ये किया था, बीच में घुसूंगा मैं।
हम्म हम्म।
ये बड़ा देखना दिलचस्प होगा भाई साहब, ये जो लड़ाई चल रही है ना, ये गेम ऑफ थ्रोन से भी <laughs> भयंकर वाली लड़ाई है। सत्ता किसकी होगी? <laughs> शोएब चौधरी की होगी, सना अमजद की होगी, सैयद मुजम्मिल की होगी, ये पता नहीं, ये अलग ही लीग चल रही है। ये इसका नाम देते हैं PYL, Pakistani YouTubers league.
नहीं, पीएसएल भी है, पाकिस्तानी सिर्फ फुटबॉल लीग, ये भी कर सकते हैं बेसिकली। अच्छा, जो मुझे कुछ समझ में आ रहा है टोटल वो वीडियो के आखिर में कहूंगा, थोड़ा सा और बचा है, जरा देख लेते हैं और क्या क्या बातें हो रही हैं।
लेकिन फिर हम लोग जो ना, हम लोग ख़ानदानी हैं, हम लोग इनके जैसे नहीं हैं।
ठीक है, फीमेल जो ज्यादा गलत कर रहा है उसे पकड़ा जाए।
हमने प्लान बनाया कि फीमेल्स हैं और फीमेल, हाँ ये फीमेल्स हैं। फिर मैं इस तरीके से कोई पता चला कि ये लवर हैं, आपस में बहन भाई लवर हैं ये, तो फिर इन बहन भाई लवर के लिए जो है मैं फिर इनका जो लवर है उसके साथ मैं ज्वाइंट हुआ, उसके बीच में दो दो घंटे घुसा, रात को दो दो बजे जाके मीटिंग की उसके साथ, वो मेरे पास आ गया, इधर बैठ के मीटिंग की, क्योंकि मीटिंग में मैं इन्हें पकड़ना चाह रहा था और उसे घुमा रहा था अपने प्लान के बीच में, मैं उसे लेके आ रहा था प्रॉपर।
ठीक हो गया, बात निकलना चाहिए।
इस टाइम वो मेरे ऐसे इतमाद में, अभी मैं फ़ोन करूँ ना कि भाई पाँच लाख रुपए लेके आओ, अभी वो पाँच लाख लेके आए और दो दो लाख रुपया महीना मुझे दे अभी वो।
हाँ हाँ ठीक हो गया, ठीक हो गया, ये ऑफर्स दी गई हैं। और अच्छा आबिद आबिद भाई छोड़ें, मतलब ये वीडियो इतनी लंबी हो सकती है, मैं समझता हूँ अगर एक एक को हम डिस्कस करेंगे ये दो घंटे की वीडियो हो जाएगी।
तो
लास्ट में ऑडियंस को क्या आप मैसेज देना चाहेंगे?
सर ऑडियंस को तो मैं ख़ास तौर पे आज लास्ट टाइम आपने कराची में जब वीडियो की थी सिंध में, उसमें आपने कहा था कि अनसब्सक्राइब करें, उन्हें करें या मुझे भी कर दें, मतलब जो भी आपने बात की थी।
हाँ हाँ हाँ, मैंने ये कहा था जो नहीं आते, जो मिशन में हमारा साथ नहीं देते, जो मिनॉरिटीज़ की आवाज़ नहीं उठाते।
हाँ जी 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 हाँ, लेकिन आज मैं आपको खुले लफ्ज़ों में कहूँगा, खुले लफ्ज़ों में, आपको लगता है शोएब चौधरी गलत है, अनसब्सक्राइब करें इसे।
ठीक है,
आपको लगता है कि अनम शेख और उसके साथ वो निमरा और एक वो दाढ़ी वाला चोर जो है, ये अगर हैं गलत लोग तो इन्हें प्लीज़ अनसब्सक्राइब कीजिए।
हाँ हाँ,
और एक वो डेली स्वैग वाला जो है, अगर आपको लगता है, देखिए अगर आपको लगता है आबिद अली सही नहीं है तो मेरी भी वीडियो देखनी बंद कर दीजिए आप, मैं तो ये बात करूंगा।
ठीक हो गया, ठीक हो गया। और अगर आपको लगता है कि वो लोग जो फेक काम कर रहे हैं, जिनका इन्होंने नाम लिया है, डेली स्वैग हैं या जो दूसरे जितने भी हैं जो खरीदो फरोख्त, मतलब इतना घटिया काम कर रहे हैं, मैं इसे घटिया काम कहूँगा कि आप पैसे दे के किसी के पास भी जाते हो कि आप सोहेब चौधरी के चैनल पे आए थे, अच्छा आपको ये पाँच हज़ार देता हूँ, दस हज़ार, और आपने ये पैसे ज़्यादा है जाके मिनॉरिटीज़ को दें, यकीन माने आपके व्यूज़ भी ज़्यादा आएंगे, यकीन माने आपको लोग,
अच्छा एक और चीज़, एक और चीज़, मैं इंतज़ार करूंगा आपके रिएक्शन का। <laughs> प्लीज़ प्लीज़, आपको अल्लाह का वास्ता है, मैं अल्लाह का वास्ता दे रहा हूँ कि आपने रिएक्शन देना है, आपने थोड़ी सी थोड़ी सी गैरत दिखानी है।
क्योंकि हम तो अब इसके ऊपर प्रॉपर काम करेंगे।
गैरतमंद इंसान को गुस्सा आता है और वो गुस्सा आपने दिखाना है, हमारे अगेंस्ट आपने वीडियो बनानी है।
ले
अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ कि आपकी वो वो चीज़, और हमने आपका पीछा नहीं छोड़ना, आप हमारे अगेंस्ट वीडियो बनाएं ना बनाएं, हमने जब भी आपका पीछा नहीं छोड़ना, क्योंकि आपने हमें नजायज़ छेड़ा है ना आप।
ठीक हो नजायज़ हमें नहीं, ऑडियंस, मैं अपनी बात नहीं करता, ऑडियंस की बात करता हूँ कि आप ऑडियंस के एतमाद के साथ खेल रहे हो, वो लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं।
जी हाँ।
अगर देखें जो सब्सक्राइबर का मतलब है, अगर let's suppose ये होता है कि सब्सक्राइबर जितने भी हैं वो आप पे ट्रस्ट करते हैं तो आपको सब्सक्राइब करते हैं। मैं इसलिए बात नहीं करता था पहले, बहुत दफ़ा मेरा दिल किया, बहुत दफ़ा मुझे टीम ने बोला कि ये देखें यहाँ पे गलत किया जा रहा है, ये कॉपी स्वैग हो गया, या जितने भी यूट्यूब चैनल हैं, ये कुछ मैडम हैं वो मतलब पहले भी उनका जिक्र कर कर चुके हैं कि भाई ये आपके अगेंस्ट बात कर रहे हैं या आपको जो है ये गलत काम कर रहे हैं, तो मैंने नहीं किया क्योंकि मैं जानता हूँ कि हम यहाँ से वीडियो बनाएंगे तो इंडिया में ये कहा जाएगा ये देखें ये तो पीस की बात करते हैं। आबिद भाई ये आपके ऊपर भी अब सवाल आएगा कि ये देखें ये तो पीस की बात करते हैं लेकिन आपस में लड़ रहे हैं। मैं ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि भाई पीस की बात हम करते हैं और करना भी चाहते हैं, नेक्स्ट भी हम पीस की बात करेंगे, लेकिन जो पीस की बात करने के चक्कर में लेग पीस खा रहा है और आप लोगों के इतमाद के साथ खेल रहा है वो भी मुझसे अब बर्दाश्त नहीं होगा।
अच्छा, ये लोग ये लोग पीछे बैठ के, आप यकीन कीजिए जब यारों दोस्तों में ये बैठते हैं ना, ये इंडिया को ऐसा सा लफ्ज़ बोलते हैं, ये पता क्या कहते हैं, हम कहते हैं हम बेवकूफ़ बना रहे हैं इंडियन ऑडियंस को कि हम क्यों झूठी तारीफ़ें करते हैं, और पीछे ये इंडिया के ख़िलाफ़ इतनी बुरी बुरी बातें करते हैं ये लोग।
बहुत बर्दाश्त किया। और आबिद भाई मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, मैं मैं बिलीव मी कि ये एक दिन नहीं तो दूसरा दिन, दूसरा दिन नहीं तो दस दिन बाद ये चीज़ें एक्सपोज हो जाती हैं।
एक और चीज़ बताता हूँ आप अपनी ऑडियंस के लिए, क्योंकि मैं ऑडियंस से बहुत प्यार करता हूँ, वो बिलीव करते हैं हमारे ऊपर। मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि देखिए मेरा तो काम कारोबार है गारमेंट्स का, मेरा तो यूट्यूब के साथ लेना देना ही कुछ नहीं है।
लेकिन आपको कहा तो गया कि इतने पैसे देंगे कि आप गारमेंट्स का <laughs>
हाँ, करोड़ों रुपया करोड़ों रुपया मुझे करवा दिया गया हुआ है। अच्छा मैं गारमेंट छोड़ देंगे, इतना पैसा होगा आपके पास।
गारमेंट्स छोड़ देंगे,
अच्छा मैं बताना ये चाह रहा हूँ अपनी ऑडियंस को कि मेरा तो यूट्यूब के साथ कोई लेना देना नहीं है। आपने फिर मेरे ऊपर उंगलियां उठाई, मैं तो अपना काम कर रहा हूँ और आपको इंडिया की तारीफ़ करता हूँ या मोदी साहब की तारीफ़, और मैं सच के ऊपर सच के ऊपर बात करूँ, खाली इंडिया की तारीफ़ नहीं करता, मैं पूरी दुनिया में कोई अच्छा काम करे मैं उसकी तारीफ़ करूँगा।
झूठी करते हैं, सच्ची करते हैं। लेकिन अब आपने यूट्यूब चैनल लॉन्च कर दिया, अब तो आप पैसे भी कमाएंगे।
अच्छा यूट्यूब चैनल यूट्यूब चैनल की नहीं, पैसे कमाने का अभी फ़िलहाल कोई मूड नहीं है।
<laughs> वो एक बलैदा ठीक है,
अच्छा यूट्यूब चैनल बनाने का मेन मकसद ये नहीं है कि मैंने तो उसे कोई पैसा कमाना है। आप बिलीव कीजिए, बाय गॉड बाय गॉड मुझे
ऐसा कंटेंट आने वाला मैं बताता हूं कि शायद मेरी व्यूअरशिप या मेरे सब्सक्राइबर सब इनके पास चले जाएंगे, क्योंकि जो ये कंटेंट तैयार कर रहे हैं, जिस तरीके से ये स्टडी कर रहे हैं और इनके साथ कुछ लोग हैं।
ओए होए होए। अच्छा इसके बारे में मैं बताता हूँ, मेरे साथ इतने पढ़े लिखे लोग, इतना नॉलेज, इतने जीनियस मैन, और वो लोगों ने मुझे कहा कि आबिद भाई आप चैनल शुरू कीजिए, हम आप, आपके साथ।
जी जी
मैंने उन्हें ये भी कहा कि भाईजान मैं चैनल को टाइम नहीं दे सकता, मैं तीन दिन बाद चार दिन बाद टाइम दूंगा। उन्होंने कहा सर जिम्मेदारी हमारी है, चैनल को हम चलाएंगे, उसे मैनेज हम करेंगे, हम आपके पास आके आधे घंटे की वीडियो ले लिया करेंगे, चैनल आपका होगा।
मैनेज करेंगे, ठीक है, आप उसके ऊपर स्टडी करिएगा जो भी आप उसके ऊपर,
और वो लोग इतनी स्टडी है कि आप जो बड़े बड़े नाम, वो एक नाम मैं आपको बता रहा था, वो बड़े बड़े नामों के साथ आप कंपेयर करेंगे कि यार वाकई कोई क्लास आई है आपके सामने।
ठीक है चलें देखेंगे। मुझे भी एक्साइटमेंट है, वैसे तो मैं जानता हूं और काफ़ी हद तक ये समझता हूं कि जो कंटेंट आबिद भाई लाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त होगा, क्वालिटी कंटेंट होगा, लेकिन जब आएगा तभी देखेंगे। यहीं पे वीडियो को वाइंड अप करते हैं। लास्ट में मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूं ऑडियंस से, काइंडली इसको पॉजिटिव तौर पे लीजिएगा। नो डाउट बहुत सी बातें शायद मेरे मुंह से ऐसी निकली हों जो नहीं करने वाली थी, आबिद भाई के मुंह से ऐसी निकली हों जो नहीं करने वाली थी, शायद उनकी वजह से दूसरों का दिल दुखा हो। लेकिन जब आप किसी को बेवकूफ़ बनाएंगे, आप ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाएंगे, तो मेरा भी दिल दुखेगा, क्योंकि मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं।
शोएब भाई मैं भी इधर बात करना चाहूँगा अपनी ऑडियंस से। यकीन मानिए मैं गुस्से में था, तकलीफ़ में था, अब इस गुस्से में हो सकता है मुंह से पता नहीं क्या क्या लफ्ज़ निकले होंगे, तो मैं अपनी ऑडियंस से कह रहा हूँ कि आपको बुरा लगा हो तो उसके लिए मैं माजरत करता हूँ।
कि
बाकी जिनके लिए मैंने बात की बिल्कुल भी माजरत नहीं करता, इनके लिए नेक्स्ट भी बनाऊंगा वीडियो में।
ठीक हो गया, यहीं पे वीडियो को वाइंड अप करते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उन लोगों तक भी ये बात जा सके जो लोग इन लोगों के चकमे में आ चुके हैं, जो लोग मतलब अगर मेरी मैं अगर गलत कर रहा हूँ तो मेरी भी वीडियो ये सारी जितने भी देखने वाले हैं उन तक जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही एक बेहतरीन कंटेंट के साथ, और इस इन इस सीरीज़ को हम प्रॉपर लेके चलेंगे आने वाले टाइम में, with proof, with recording, with clip चीज़ें आपके सामने लेके आएंगे।
चले भाई, बड़ी वीडियो थी, वीडियो सुनी हमने, बहुत कुछ समझा मैंने और बहुत कुछ मुझे और भी समझ में आ रहा है। तो पहली बात कि देखिए, वो चाहे आबिद अली हों, चाहे शोएब चौधरी हों, चाहे सना अमजद हों, चाहे सैयद मुजम्मिल हों, चाहे अनम शेख हों, चाहे निमरा शेख हो, चाहे कोई भी हो, एक्स वाई जेड, वो कौन है? वो पाकिस्तानी है। तो आप लाख भारत की तारीफ करें, लाख चीजें करें, लेकिन हम पाकिस्तानियों पर बिलीव नहीं करते। मेरा यह मानना है, ऑडियंस मुझे comment करके बताएगी। हैं तो वो पाकिस्तानी, हैं तो वो पाकिस्तानी। कल को एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जब नापे जाएंगे ना लोग, तब सारी भारत की तारीफ गुम हो जाएगी। मेरी बातें हो सकता है आबिद अली भाई को भी बुरी लगेंगी, सोहेब चौधरी को भी बुरी लगेंगी, सैयद मुजम्मिल, सना अमजद, इन सबको भी बुरी लगेंगी। लेकिन देखिए, मैं एज ए इंडियन ये बात कह रहा हूं, पैसे नहीं कमाने तो भाई चैनल मोनेटाइज मत करना। आबिद अली को कह रहा हूं मैं, अगर आपको पैसे नहीं कमाने, आपको पैसे से इतना प्यार नहीं है तो चैनल मोनेटाइज मत करना, ऐसे ही डालना वीडियोस। लेकिन हाँ, ये भी कहूंगा कि पैसे कमाने हैं तो खुल के कहिए, ठीक है, कोई बात नहीं, पैसे कमाने हैं, लेकिन ये नहीं कह सकते कि भाई कि पैसे आ, मुझे पैसे से मतलब नहीं है, मुझे ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है। अरे भाई ठीक है, ताल ठोक के कहिए हाँ मुझे पैसे कमाने हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन ये सिंपैथी गेन करने वाली बात है कि नहीं मेरा मन तो नहीं है लेकिन फिर भी मैं कर रहा हूं, ठीक है, ये आपकी मर्जी है। आ, मेरी बातें कड़वी लग सकती हैं सबको, मैं ये नहीं कह रहा कि सोहेब भाई अच्छा काम नहीं कर रहा है या सईद मुजम्मिल अच्छा काम नहीं कर रहा है या सना हमजा अच्छा काम नहीं कर रही, बुरा काम कर रही है। अच्छे बुरे का पैमाना जो है तय करना है, वो है दर्शकों को तय करना है, ऑडियंस को तय करना है। ऑडियंस तय करेगी, जिसको मन करेगा वो देखेगी। हम ऑडियंस पे बैन नहीं लगा सकते, हम ऑडियंस को ये नहीं कह सकते कि तुम ये मत करो और ये करो ये, भैया वो स्वतंत्र है, पहली बात। दूसरी बात, ये जो पूरी लड़ाई चल रही है ना, ये पूरी लड़ाई, अब ये मुझे लग रहा है कि चूंकि सोहेब चौधरी एक अलग गुट इन्होंने बना लिया, गुट क्या कहें कि अलग है, ये अलग काम करते हैं, ये अलग तरीके से काम करते हैं, इनका अंदाज बड़ा पसंद है मुझे, ये काउंटर करते हैं, ये फैक्ट लेकर आते हैं, ये दाएं बाएं कुछ भी नहीं बोल देते, सोच समझ कर, पढ़कर, लिख कर तब बोलते हैं।
बाकी जगहों पे मैं देखता हूं कि लोगों को पता ही नहीं होता कि भाई क्या काउंटर करें, क्या बोल गए, डेटा गलत बोल गए, ये चीज गलत बोल गए, वो चीज गलत बोल गए। और कई बार वीडियोस में मैंने ये बात कही भी है। तो फर्क इसलिए है क्योंकि देखिए, आपको जब फैक्चुअली बात करनी होती है ना तो आपको पढ़ाई बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। तो मैक्सिमम यूट्यूबर्स में पाकिस्तान के नॉलेज नहीं है, वो जो भी मुंह में आता है बोल देते हैं और बाद में रिग्रेट भी नहीं करते। तो इस मामले में सोहेब चौधरी भाई को मैं प्लस पॉइंट देना चाहूंगा कि भाई वो बड़ा फैक्चुअली बात करते हैं और जिसके बारे में पता नहीं होता है उसके बारे में नहीं बोलते, फैक्ट के साथ आते हैं। अब बाकी जो ओवरऑल ये जो लड़ाई चल रही है वो लड़ाई चल रही है इलाके पर कब्जे की, कि ये तो मेरा इलाका था और तुम इसमें घुस कैसे गए। अब मेरी बात समझ रहे हैं आपने? आ, मैं बताता हूं, आ, जब रिबाहा वाली कंट्रोवर्सी हुई थी उसमें भी कहा गया कि इसमें सना अमजद का हाथ था, कई प्रूफ्स भी दिए गए और ऐसा किया गया वैसा किया गया। और आ, मुझे भी जो जानकारी मिली है कि उसमें रोल बताया गया है सना का, और बड़े जो मतलब जो बिल्कुल फर्स्ट कांटेक्ट में था उधर से जानकारी मिली है। लेकिन देखिए, आप आरोप लगाएं, सामने वाले से आरोप लगाएं, सच्चाई क्या है किसी ने सबूत तो वैसा है नहीं कि हमें आके दिखाया तो नहीं है कि ये सबूत है ऐसा हुआ है। लेकिन हाँ, दो धड़े हैं, एक सोहेब चौधरी का धड़ा है, एक सना अमजद का धड़ा है। तो समझिए मैं क्यों कह रहा हूं। सना अमजद के चैनल पे मुझे याद है कि सैयद मुजम्मिल भी आ चुके हैं, निमरा अहमद भी, निमरा अहमद आई है कि नहीं आई है, शायद कश्मीर जब ये लोग गए थे, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर, तब शायद तो ये लोग उनके चैनल से कांटेक्ट पे आए थे, उनके चैनल पे भी दिखे थे और ये आपस में इनकी बातचीत है। तो जाहिर सी बात है कि जब एक गुट है बड़ा सा, उसको लग रहा है कि घुसपैठ हो गई है, जी हुजूरी नहीं हो रही है, तो दूसरे गुट की तरफ से आ, काम हो रहा है, उसके व्यूज अच्छे आ रहे हैं, सब्सक्राइबर भी तेजी से बढ़ रहे हैं, पैसे भी बंदा कमा रहा है, तो जेलेसी फैक्टर तो है कि जी मेरा पहला ये मेरा इलाका हुआ करता था, लेकिन अब देखो ये इसमें तो बंटवारा हो गया, इसमें तो बड़ा हिस्सा उधर चला गया। आ, वो जैसे 71 में हुआ था ना कि <laughs> आधा आधा पाकिस्तान बट गया, तो इधर यूट्यूबर्स में भी बंटवारा हो गया और सोहेब चौधरी भाई के हिस्से ज्यादा बड़ा कब्जा आ गया है, मुझे ये लग रहा है। तो इससे बाकियों को प्रॉब्लम है। देखिए, हमें भी ये पता है, इंक्लूडिंग सोहेब भाई, इंक्लूडिंग आबिद भाई, including all Pakistani channels, all Pakistani channels, कि आप लोगों को भारत की तारीफ करना मजबूरी है, क्योंकि अगर आप भारत की तारीफ नहीं करेंगे, भारत के बारे में वीडियो नहीं बनाएंगे, तो आपकी व्यूअरशिप नहीं आएगी। भाई आपकी व्यूअरशिप मैक्सिमम जो है वो इंडियंस हैं। तो अगर आप पाकिस्तान में गरीबी पर वीडियो बनाएंगे, आप अगर जिसका संबंध इंडिया से नहीं है, मतलब ये वीडियो नहीं बनेगी कि यार देखिए पाकिस्तानी कहते हैं कि इंडिया में बहुत गुर्बत है, इंडिया में बहुत गुर्बत है, लेकिन गुर्बत तो पाकिस्तान में भी है, ये नहीं। सिर्फ बात करिए कि पाकिस्तान में बहुत गुर्बत है और इंडिया से कंपेयर मत करिए। ये वीडियो बनाइए, नहीं चलेगी वीडियो।
आप वीडियो बनाइए कि जी आ, पाकिस्तान में नौकरियों की कमी है और इंडिया से कंपेयर कोई मत करिए, उसमें इंडिया का नाम ही लेकर मत आइए उस पूरे वीडियो में, वीडियो नहीं चलेगी। मैं सारे यूट्यूबर्स को कहता हूं पाकिस्तान के, हर आपके वीडियो में इंडिया का नाम होता है। क्या पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स नहीं है? क्या पाकिस्तान के यूथ जो है उनको प्रॉब्लम्स नहीं है? क्या पाकिस्तान हमेशा इंडिया से कंपैरिजन क्यों? क्योंकि व्यूज आएंगे, डॉलर्स आएंगे। अगर आपको इतना ही बढ़िया काम करना है तो पाकिस्तान के लिए काम करिए ना बढ़िया, इंडिया से कंपेयर करके क्यों बता रहे? क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कोई कंपैरिजन नहीं है, किसी भी सेक्टर में नहीं है। कंपैरिजन दो एक जैसे लोगों की की जाती है। कंपैरिजन एक पहाड़ है और एक नीचे चींटी है, उसकी उस उसमें कंपैरिजन नहीं किया जाता। और या तो फिर आप ताल ठोक के आप लोग कहिए कि जी हम तो कर रहे हैं क्योंकि इंडिया का इंडिया जिसमें शामिल होता है जिस वीडियो में, वही वीडियो हमारे देखे जाते हैं, तो बोल दीजिए आप लोग, और हमारे दर्शक ये बात समझते हैं। तो आज ना मैं किसी का पक्ष नहीं ले रहा, मैं इंडियन का पक्ष ले रहा हूं क्योंकि मैं इंडियन हूं। मैं इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं कि आप में से कोई भी दूध का धुला नहीं है, कोई भी। मेरे बड़े अच्छे रिलेशन है, मेरी सोहेब चौधरी से भी बात होती है, मेरी बाकी पाकिस्तानी यूट्यूबर से जो बहुत सारे, निमरा से एक आध बार बात हुई है, एक आध इंटरव्यू मैंने किया है, सोहेब भाई के चैनल पर तो किया ही है, सोहेब भाई का इंटरव्यू तो मैंने लिया ही है, सना अमजद का इंटरव्यू लिया है मैंने, सना के चैनल पर भी मैंने इंटरव्यू दिया है, परफेक्ट रिएक्शन वाले जो भाई हैं हमारे चौधरी भाई, उन मुजफ्फर अली, उनको भी किया है। तो मैं तो देखो जी इंडियन हूँ मैं तो। अच्छा, मैंने भी कोई पैसे वैसे नहीं है भाई ऐसे इंटरव्यू के लिए, मैं इंटरव्यू किसी का करता हूँ तो उसको पैसे वैसे नहीं देता मैं <laughs> मेरे पास भी ऐसी कोई बात नहीं। वैसे इंडिया से पाकिस्तान पैसे भेजना बड़ा मुश्किल काम, मैं तो वैसे ही बड़ा जेन्युइन आदमी हूँ, मैं चीज़ों को छुपाता भी नहीं हूँ। कुल जमा कहने का ये मेरा मतलब है कि अगर वाकई आप लोग असली काम करना चाहते हैं तो भाई पाकिस्तान पर फोकस कीजिए, इंडिया को छोड़िए। लेकिन इंडिया आप लोग छोड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि जैसे ही आपने इंडिया छोड़ा, फिनिश मामला, एकदम फिनिश मामला। कोई भी इंडिया नहीं छोड़ता। आ, आपके आपके सियासतदान नहीं छोड़ते इंडिया को, आपकी आर्मी नहीं छोड़ती इंडिया को, आपकी पावर एलीट नहीं छोड़ती इंडिया को, क्योंकि बगैर इंडिया तो बात ही नहीं चलनी ना, बात ही नहीं चलनी। मैं तो कहता हूं आप लोग बात करिए पाकिस्तान की गरीबी की, नो कंपैरिजन विद इंडिया। आप लोग पाकिस्तान की रोजगार की बात करिए युवाओं के, नो कंपैरिजन विद इंडिया। आप पाकिस्तान के एजुकेशन की बात करिए, नो कंपैरिजन विद इंडिया। आप पाकिस्तान के हर प्रॉब्लम की बात करिए, लेकिन उसमें इंडिया का नाम मत लाइए, तब एक्चुअल फिगर आएगी कि भाई <laughs> आप लोग क्यों इंडिया के लिए काम करना चाहते हैं, आपके हर वीडियो में इंडिया क्यों होता है। हमारी जनसंख्या इतनी है, हमारे यहां भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं यार, उनको काम करने दीजिए इंडिया के ऊपर। हम लोग तो इंडिया के ऊपर ही फोकस किए हुए।
कई लोग कहेंगे कि जी तो आप भी तो पाकिस्तान के ऊपर वीडियो बनाते हैं, तो मैं तो कई वीडियो पे कह चुका हूं, चूंकि आप लोग इंडिया के वीडियो में बनाते हैं इंडिया का नाम लेके, तो मैं उसका काउंटर करने के लिए बैठा हूं, इसलिए मैं बनाता हूं। जब उधर से बनना बंद हो जाएगा, जब मैन्युफैक्चरिंग ही बंद हो जाएगी, तो भाई मैं रिएक्शन किस पर दूंगा? नहीं दूंगा, मैं कुछ और करूंगा। ये तो मैं शुरू से कह रहा हूं कि मैं इसीलिए बैठा हूं। तो भाई दर्शकों, वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया, इसलिए माफी चाहूंगा, लेकिन आप लोग बताइए कि भाई आ, क्या जो बातें मैंने कही वो सही है कि नहीं है। और बाकी तो दिलचस्प होगा मुकाबला आने वाले टाइम पे, पाकिस्तान के भीतर यूट्यूबर्स के भीतर सिर्फ टब्बल, बड़ा मजा आएगा। जल्दी आता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।